व्यूवर्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है, इसे लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आपको ऐसी ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। ये स्टोरी एक ऐसी लड़की की है जिसे डेट के सालों निकल गए थे। अब तो ये हालत थी कि उसे रोमांटिक बातें क्या किस करना तक भूल चुका था। फिर उसकी लाइफ में एक साथ ही तीन लवर्स आ गए। अब इन तीनों में से किसका जैकपॉट लगता है, ये हमें एक्सप्लेनेशन की एंड पे पता चलेगा। सीरीज की शुरुआत फीमेल लीड सकुराई से होती है, जिसे बचपन से ही शेफ बनने का शौक है और आज वो इसी शौक को पूरा करने के लिए केक बनाकर एक कंपनी में इंटरव्यू के लिए जाती है। कंपनी वालों को उसके केक का टेस्ट तो बहुत पसंद आता है, लेकिन केक पर बनी किस करती अजीब सी लड़की के लिप्स की वजह से सकुराई का केक रिजेक्ट हो जाता है। यही हमें पता चलता है कि सकुराई बहुत सालों से सिंगल है, इसीलिए उसे किसिंग का पोज तक भूल चुका है। यही वजह है कि वो अपनी इमेजिनेशन के मुताबिक जो किस पाउट बनाती है, उसे देखकर कोई किस करने से ज्यादा डर कर भागना मुनासिब समझेगा। अपने नमूने केक की रिजेक्शन का गम कम करने के लिए सकुराई होटल में बैठी अपनी दोस्त को अपना दुख सुना रही थी, लेकिन दोस्त तो फिर दोस्त होते हैं। उसकी दोस्त उसके जख्मों पर नमक छिड़कते हुए उसका किस पोज देखकर जोर जोर से हंसने लगती है। दोस्त के पूछने पर सकुराई बताती है कि उसने चार साल से किसी को किस क्या डेट तक नहीं किया। अपनी दोस्त की छेड़खानी से तंग आके वॉशरूम जाती है, जहां दरवाजा खराब होने की वजह से वो अंदर ही लॉक हो जाती है। अब सकुराई वॉशरूम की तन्हाई में बैठकर पूरी तरह गम मना सकती थी। सकुराई डोर नॉक करती है तो चियाकी वहां आके दरवाजा खोलता है, लेकिन सकुराई को देखकर वो शॉक्ड हो जाता है, क्योंकि सकुराई और चियाकी दोनों स्कूल लवर्स रह चुके थे। दोनों स्कूल टाइम की मेमोरी रिफ्रेश करते हुए बातें करने लगते हैं तो चियाकी को पता चलता है कि सकुराई के पास ना तो जॉब है और न रहने के लिए घर। चियाकी सकुराई को अपने फाइव स्टार होटल में जॉब देने के साथ साथ अपने घर रहने की ऑफर देता है, तो अपनी दोस्त के समझाने पर सकुराई इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेती है। बोसन में चियाकी के घर जाने से पहले सकुराई बीच पर जाकर अपनी पिक्चर्स बनाने लगती है। असल में उसकी दोस्त ने उसे लड़कों को फंसाने का गुर बताया था कि अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपनी अच्छी अच्छी पिक्चर्स लगाई जाए, तो वो देखकर लड़के इम्प्रेस होते हैं। सकुराई सामने खड़े लड़के कनाटा से अपनी पिक्चर्स लेने का कहती है। वो पिक्चर्स तो बना देता है, लेकिन तभी सकुराई बॉल सर पर लगने की वजह से गिर जाती है, तो कनाटा जोर जोर से हंसने लगता है। चियाकी के घर शिफ्ट होने पर सकुराई को चियाकी के दो भाई कनाटा और टूमा भी मिलते हैं, तो उसे कनाटा की बीच वाली बदतमीजी याद आने पर वो पहले दिन से ही बुरा लगने लगता है।
नेक्स्ट डे से सकुराई होटल ज्वाइन कर लेती है, जहां चियाकी उसे किचन में कनाटा के साथ काम करने का कहता है, क्योंकि कनाटा भी एक शेफ है। जैसे एक मैदान में दो तलवारें नहीं रह सकती, ऐसे ही एक किचन में दो शेफ्स भी नहीं काम कर सकते। यही वजह थी कि कनाटा सकुराई को शेफ से मासी बनाते हुए टॉयलेट साफ करने की ड्यूटी देता है। कनाटा का एटीट्यूड देखकर सकुराई उसकी खुशामद करने लगती है कि तुम एक अजीम शेफ हो, इसलिए मुझे भी अपनी शागिर्दी में लो ताकि मैं भी कुछ सीख सकूं। लेकिन कनाटा सकुराई के इस दाव में भी नहीं आता और उसे बहुत बुरे तरीके से इग्नोर कर देता है, जिसके बाद सकुराई कनाटा की सबसे फेमस डिश की रेसिपी चोरी करने की कोशिश करती है, लेकिन कनाटा उसे पकड़ लेता है और उसे खूब बातें सुनाता है कि तुम कभी शेफ नहीं बन सकती। उसकी बातों को दिल पर लेकर सकुराई उसे इम्प्रेस करने के लिए केक बनाने लगती है। दूसरी तरफ कनाटा सकुराई का इंस्टाग्राम अकाउंट चेक करता है, जिसमें उसने पोस्ट किया था कि वो बहुत जल्द किसी को किस करना चाहती है। कनाटा घर आता है तो सकुराई उसे अपना बनाया केक चेक करवाती है, जिसे खाने के बजाय कनाटा गुस्से से गिरा देता है और सकुराई बहुत हर्ट होते हुए उससे लड़ने लगती है। तभी कनाटा अचानक उसे किस करता है, जिस पर सकुराई शॉक्ड हो जाती है, लेकिन उसकी अगली बात किस से भी ज्यादा शॉकिंग थी। वो सकुराई से कहता है, तुम यही चाहती थी ना कि कोई तुम्हें किस करे, तो मैंने तुम्हारी चाहत पूरी कर दी, अब तुम वापस टोक्यो चली जाओ। सकुराई अपनी और इंसल्ट बर्दाश्त नहीं कर पाती और उनके घर से चली जाती है। चियाकी को इस बात का पता चलता है तो वो फौरन सकुराई को वापस लेने उसके पीछे जाता है और फिर उसे मनाकर वापस ले ही आता है। दूसरी तरफ कनाटा, जिसे केक खाने के बाद एहसास होता है कि उसने एक बहुत टैलेंटेड लड़की के साथ गलत किया है, वो भी उसे मनाने के लिए घर से निकलता है, लेकिन सकुराई को चियाकी के साथ बाइक पर देखकर उसका दिल बुझ जाता है। वो चियाकी के अच्छे बिहेवियर पर बहुत खुश होती है और एक बार फिर उसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगती है। चियाकी एक होटल ओनर था, जिसके जापान के सब बड़े शहरों में होटल्स थे और उसका छोटा भाई कनाटा एक एक्सपर्ट शेफ था, जबकि सबसे छोटा टूमा स्टडी कर रहा था और चियाकी उसे भी शेफ बनाना चाहता था। पेरेंट्स की डेथ के बाद ये तीनों भाई एक दूसरे के सब कुछ थे। सकुराई चियाकी की दोस्त केडी से मिलती है तो वो उससे बहुत इम्प्रेस होती है, क्योंकि उसे लगता है उसमें वो सब कुछ है जिससे लड़के अट्रैक्ट होने लगे। फिर चियाकी से केडी की तारीफें सुनकर वो उससे जेलस हो जाती है। सकुराई को चियाकी की दोस्त की शादी के लिए अपना फर्स्ट केक बनाना था, जिसके लिए वो कनाटा के साथ रात देर तक काम करती है। काम खत्म करने के बाद कनाटा उसे ड्रिंक ऑफर करता है तो उसके अच्छे बिहेवियर पर सकुराई बहुत हैरान होती है। ड्रिंक करते हुए वो कनाटा के सामने चियाकी की तारीफें करती रहती है तो कनाटा दिल पर पत्थर रखकर सुनता है।
वेडिंग केक सबको बहुत पसंद आता है तो सकुराई चाकी के लिए केक का सबसे अच्छा पीस लेकर जाती है, लेकिन वहाँ केडी को चाकी को किस करता देखकर सकुराई बहुत हर्ट होती है और एक कोने में उदास होकर बैठ जाती है। जब कनाटा उसे देखकर उसका मूड अच्छा करने को अपने साथ ले जाता है, वो सकुराई को बोटिंग पर लेकर जाता है, जहाँ जाकर सकुराई का एक बार फिर चाकी नामा शुरू हो जाता है। तो कनाटा के सुन सुन कर कान पक जाते हैं, लेकिन सकुराई बाज ही नहीं आती। तो कनाटा उसे पानी में धक्का दे देता है। सकुराई जिससे तैरना नहीं आता था, वो डूबने लगती है। तो कनाटा ये देखकर उसे बचाकर बोट पर लाता है। फिर कनाटा सकुराई को सूरज डूबने का मंजर दिखाता है, जिसे देखकर सकुराई को हर गम भूल जाता है। चाकी सकुराई को अपने साथ बाहर चलने के लिए कहता है तो सकुराई बहुत खुश होती है कि चाकी उसे डेट पर लेकर जा रहा है। केडी जिसका चाकी पर क्रश था, लेकिन चाकी उसे लिफ्ट नहीं करवाता था तो वो सकुराई को मिलने के लिए बुलाती है, क्योंकि वो जानती थी कि सकुराई चाकी को पसंद करती है और चाकी भी उसकी तरफ़ अट्रैक्ट होता है। केडी सकुराई को रिश्वत के तौर पर एक ब्रेसलेट गिफ्ट करके दोस्ती का कहती है और सीधी सादी सकुराई उसकी बात मान लेती है। लेकिन फिर कायडी सकुराई को बताती है कि मैं चाकी को पसंद करती हूँ और मेरा चाकी के अलावा कोई नहीं है। तुम मुझे चाकी को डेट करने में एक दोस्त की तरह हेल्प करो। सकुराई उसकी बातों में आ जाती है और उसकी मदद की हामी भर लेती है। सकुराई जब चाकी और कनाटा के साथ बाहर जाती है तो कनाटा समझदारी दिखाते हुए उन दोनों के दरमियान से चला जाता है। लेकिन उसके जाने के बाद सकुराई को एक बार फिर केडी की बातें याद आती हैं तो वो चाकी को कुछ बताए बगैर वहाँ से भाग जाती है। केडी के पास जाकर वो उसको बताती है कि मैं चाकी को पसंद करती हूँ, इसीलिए तुम और मैं दोनों दोस्त तो नहीं बन सकते, लेकिन राइवल्स ज़रूर बन सकते हैं। फिर वो दोबारा चाकी के पास जाते हैं तो वो दोनों पेंगुइन एग्जीबिशन देखने जाते हैं, जहाँ सकुराई चाकी की कंपनी में दुनिया भूल जाती है। नेक्स्ट डे सकुराई कनाटा को चाकी के साथ गुजारे टाइम का बताते हुए बहुत खुश होती है और उसे ये भी पता नहीं चलता कि कनाटा उसकी किसी बात का रिस्पॉन्स नहीं दे रहा। सच है, प्यार में इंसान लवर के अलावा हर चीज के लिए अंधा हो जाता है। सकुराई होटल में ही बैठे हुए सो जाती है तो कनाटा उसके पास आकर उसे देर तक देखता रहता है। वो सोते हुए इतनी क्यूट लग रही थी कि कनाटा उस पर से नजरें ही नहीं हटा पाता। केडी होटल आकर सकुराई को कहकर जाती है, मैं कभी भी चाकी तुम्हें नहीं दूँगी। चाकी एक जीता जागता इंसान है जिसे केडी ने अपनी प्रॉपर्टी ही समझ लिया था। यही हमें पता चलता है कि चाकी और केडी डेट कर रहे थे, लेकिन केडी के दो साल गायब रहने की वजह से दोनों में ब्रेकअप हो गया और अब दो साल बाद केडी एक बार फिर वापस आकर चाकी से रीयूनियन करना चाहती थी। सकुराई अपनी दोस्त के कहने पर चाकी को अपने साथ फायरवर्क फेस्टिवल पर जाने के लिए पूछना चाहती थी ताकि उस पर अपना प्यार शो कर सके, लेकिन उसकी चाकी से पूछने की हिम्मत नहीं होती तो वो अपने बनी के सामने पूछने की प्रैक्टिस करती है।
होटल का सारा स्टाफ पिकनिक पर जाता है, जहां सकुराई कनाटा से पूछती है चियाकी को फायरवर्क्स पसंद है और कनाटा को आप जानते हैं वो एक एटीट्यूड बॉय है। वो सकुराई को साफ जवाब देते हुए कह देता है खुद पूछ लो। तभी चियाकी सकुराई को अपने साथ बोटिंग पर ले जाता है और उनको देखता कनाटा पूरी तरह जेलस हो जाता है। बोटिंग पर सकुराई चियाकी से पूछने ही वाली थी, लेकिन उसी वक्त केडी वहाँ आ जाती है और चियाकी को अपने साथ ले जाती है। सकुराई उन दोनों को बातें करते सुनती है तो चियाकी केडी से कह रहा था वो दोबारा कभी भी उसके साथ नहीं हो सकता, इसलिए वो चियाकी को अपनी शक्ल ना दिखाया करे। उसकी बात पर केडी पूछती है तुम्हें सकुराई पसंद है ना? तो चियाकी कहता है वो सिर्फ मेरी स्टाफ मेंबर है। ये सुनकर सकुराई का दिल बुरी तरह टूट जाता है और वो फायरवर्क फेस्टिवल के टिकट्स जला देती है। कनाटा को उसकी दोस्त फायरवर्क पर जाने का मशवरा देती है, लेकिन वो क्या बताता कि जिसके साथ मुझे जाना था वो तो किसी और के साथ जा रही है। दूसरी तरफ चियाकी सकुराई से अपने साथ फायरवर्क पर चलने का कहता है, जो सुनकर सकुराई खुशी से पागल हो जाती है। सकुराई घर आकर ये गुड न्यूज कनाटा से शेयर करती है तो उसका मुंह बन जाता है, जिस पर सकुराई उसे कहती है तुम जेलस हो रहे हो ना। कनाटा भी खुद पर काबू नहीं रख पाता और उसे कह देता है मत जाओ। सकुराई कनाटा की बात समझे बगैर कहती है मैं जानती हूँ तुम केडी की वजह से मना कर रहे हो, लेकिन जब चियाकी ने खुद कहा है तो मैं जरूर जाऊंगी। सकुराई ढेर सारे सपने सजा लेती है क्योंकि उसे लगता है चियाकी उसे प्रपोज करने को ले जा रहा है। सकुराई फायरवर्क पर जाने के लिए शॉपिंग कर रही थी जब उसे केडी मिलती है और उसे बताती है वो यहाँ से जा रही है, लेकिन उसके जाने के बाद भी चियाकी किसी और को पसंद नहीं करेगा। सकुराई बहुत एक्साइटेड होती है और उसकी एक्साइटमेंट देखकर कनाटा के दिल पर छुरियां चलती हैं। सकुराई ट्रेडिशनल ड्रेस में तैयार होकर चियाकी के साथ जाती है, जहां वो दोनों खूब एंजॉय करते हैं। पीछे कनाटा जले पैर वाली बिल्ली की तरह यहाँ वहाँ घूम रहा था क्योंकि उसे कहीं चैन नहीं था, लेकिन लगता है उसकी दुआएं काम कर गईं क्योंकि सकुराई चियाकी से कह ही नहीं पाती कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ। केडी का भाई वहाँ सकुराई से मिलकर उसे बताता है कि केडी ने उसका लोन पे करने के लिए क्लब ज्वाइन किया और चियाकी को छोड़ दिया था ताकि चियाकी को उसकी वजह से प्रॉब्लम्स ना फेस करना पड़े। सकुराई ये सब चियाकी को बता देती है ताकि वो अपनी लवर को बॉस्टन छोड़ने से रोक सके और होता भी ऐसा ही है। चियाकी ये सुनकर खुद को रोक नहीं पाता, वो वहाँ से सीधा केडी के पास जाता है और उसे जाने से रोक लेता है। उधर सकुराई सारे सपने टूटने के बाद उदास बैठी अकेली फायरवर्क्स देख रही थी। कनाटा उसके पास जाता है और उसे इतनी अच्छी बनने पर बातें सुनाता है तो सकुराई अपनी खराब किस्मत पर रोने लगती है, जिस पर कनाटा उसे कहता है कुछ भी हो जाए मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगा।
कनाटा सकुराई को फाइनली बता ही देता है कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, लेकिन सकुराई उसका बिल्कुल यकीन नहीं करती। सकुराई और कनाटा को काम के लिए दूसरे सिटी जाना पड़ता है, जहाँ कनाटा मीटिंग के बाद बारिश में भीगने की वजह से बीमार हो जाता है और सकुराई उसका बहुत ख्याल रखती है। सकुराई कनाटा से पूछती है, तुम मुझे पसंद क्यों करते हो? तो वो कहता है, मैं तुम्हें उदास नहीं देख सकता, तुम्हें परेशान देखकर मैं वो परेशानी दूर करना चाहता हूँ और तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। तो इसका मतलब यही है ना कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। सकुराई जिसने हमेशा कनाटा को खुद पर गुस्सा करते और नाराज होते ही देखा था, उसके लिए कनाटा का ये रूप काफी स्ट्रेंज था, इसलिए वो कनाटा से कुछ टाइम मांगती है। सकुराई और कनाटा वापस आते हैं तो उन्हें पता चलता है कि चियाकी होटल की ओनरशिप किसी और को दे रहा है। कनाटा इस बात पर चियाकी से लड़ने लगता है और तभी उसे पता चलता है कि वो तीनों बायोलॉजिकल ब्रदर्स नहीं हैं, बल्कि कनाटा उनका एडॉप्टेड ब्रदर है। कनाटा की बहन आकर उससे उसकी मॉम से मिलने के लिए कहती है, लेकिन कनाटा नहीं मानता। वो हर चीज से कट ऑफ होकर खुद को रूम में बंद कर लेता है। चियाकी एक तरफ तो कनाटा की वजह से परेशान होता है तो दूसरी तरफ टूमा भी नाराज होकर घर से चला जाता है। सकुराई चियाकी को टूमा को ढूंढने भेजकर खुद कनाटा के साथ रहती है। कनाटा अपनी मॉम से मिलता है और उसे मॉम से मिलने के बाद सकुराई से बात करके काफी रिलीफ फील होता है। चियाकी टूमा को ढूंढ लाता है जो शेफ नहीं बनना चाहता था, लेकिन चियाकी उसे समझाता है कि हमारे डैड का ख्वाब था, जिस पर टूमा मान जाता है। उधर सकुराई पूरा टाइम कनाटा के साथ रहती है और उसे नॉर्मल करने के लिए उसके साथ घूमती है, जिसके बाद कनाटा का मूड भी अपने भाइयों के साथ बेहतर हो जाता है और चियाकी सकुराई को इस फेवर पर thanks बोलता है। टूमा उन सबको बीच पर लेकर जाता है, जहां कनाटा चियाकी को बताता है कि वो सकुराई को पसंद करता है। सकुराई और कनाटा अक्सर साथ नजर आते हैं और दोनों को देखकर मेड फॉर ईच अदर की फीलिंग जहन में आती है, लेकिन चियाकी जो सकुराई को पसंद करने लगा था वो उन दोनों को साथ देखकर डिस्टर्ब होता है। कनाटा और सकुराई को एक लड़की कुकिंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने की ऑफर करती है, लेकिन वो पहले उनका खाना चेक करती है तो उसे कनाटा का खाना बहुत पसंद आता है, लेकिन सकुराई का नहीं, जिस वजह से सकुराई कुकिंग प्रैक्टिस करने लगती है क्योंकि कनाटा उसके बगैर किसी कंपटीशन में नहीं जाना चाहता था। चियाकी के बिहेवियर पर कैडी भी जान जाती है और वो उसे कहती है, तुम खुद को और फोर्स मत करो और जिसे पसंद करते हो उसे बता दो। ये सुनकर चियाकी फौरन जाकर सकुराई से कन्फेस कर देता है और इस बात का कनाटा को भी पता चल जाता है, तो वो सकुराई को बातें सुनाता है कि अब तो तुम्हारा पहला प्यार लौट आया है तो तुम उसी के साथ रहोगी। सकुराई उसकी बातों पर बहुत हर्ट होती है क्योंकि वो कनाटा से ही प्यार करती थी।
और प्यार हर रोज बदला नहीं जाता। कनाटा और सकुराई दोनों खाना बनाते हैं और वो खाना सबको बहुत पसंद आता है, जिसके बाद कनाटा सबके सामने सकुराई से अपना प्यार कन्फेस करता है तो सकुराई भी सब भूलकर खुश हो जाती है। ये देखकर चियाकी भी सकुराई से कहता है, जाकर कनाटा को अपने दिल की बात बता दो। सकुराई भागते हुए कनाटा के पास जाती है और उसके सामने कन्फेस करते हुए किस करती है, लेकिन कनाटा उसे कह देता है, मैं अब तुम्हें पसंद नहीं करता। कुकिंग कंपटीशन के बाद कनाटा काफी फेमस हो जाता है और हर तरफ उसकी तारीफें हो रही थी। तो होटल ओनर उसे अपने होटल के लिए ही काम करने का कहता है, लेकिन कनाटा नहीं मानता। चियाकी को अच्छी जॉब मिल जाती है और टूमा भी शेफ बनने की प्रैक्टिस शुरू कर देता है। दूसरी तरफ कनाटा का बिहेवियर देखकर सकुराई जॉब के लिए न्यूयॉर्क जाने का डिसाइड करती है और वो बहुत भारी दिल के साथ हर चीज को आखिरी बार देखती है। तभी कनाटा उससे मिलता है तो सकुराई कह देती है, तुम आइंदा मुझे कभी नहीं देखोगे। उसकी इस बात पर भी कनाटा कोई रिस्पॉन्स नहीं देता तो सकुराई उसे बातें सुनाकर एयरपोर्ट चली जाती है। चियाकी कनाटा को भी न्यूयॉर्क की टिकट देता है, जहां जाकर कनाटा को एक कंपनी के साथ शेफ का काम करना था। चियाकी के कहने पर कनाटा सकुराई के पीछे जाता है और उसे जाकर गले लगा लेता है और सकुराई जो इसी मोमेंट का वेट कर रही थी वो खुश हो जाती है और दोनों किस करते हैं। टोमा की भी एक लड़की के साथ सेटिंग हो जाती है और चियाकी दो लड़कियों से दिल टूटने के बाद बेचारा अकेला रह जाता है। सकुराई और कनाटा क्रिसमस वाले दिन न्यूयॉर्क में बहुत खुश खुश घूम रहे थे और उनके हैप्पी फेसेस के साथ ही सीजन एंड हो जाता है। Thank you for watching.